हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे AUS versus BAN Dream 11 prediction. Australia और बांग्लादेश का मैच है दोस्तों, दो ऐसी टीम्स जो इस वर्ल्ड कप में अभी तक अच्छा करी है। चार में से तीन मैच जीती है बांग्लादेश, ऑस्ट्रेलिया चारों के चार मैच जीती है। मजेदार मैच होगा, ऑस्ट्रेलिया का स्लाइट फेवर है, लेकिन हेड टू हेड नंबर देख के आपको थोड़ी सी शायद सरप्राइज मिले। बांग्लादेश ऑस्ट्रेलिया को चार बार टी ट्वेंटी में हरा चुकी है। कारण भी समझेंगे क्यों ऐसा हुआ, लेकिन आज क्यों ऑस्ट्रेलिया फेवरेट है, इस पिच पे क्या होगा, सब बात करेंगे। फाइनल अपडेट तो टेलीग्राम पे ही आएगा ना, जहां ऑफिशियल आपको न्यूज मिलती है। ये देख सकते हो lineups, audios, game changers, everything, हर चीज आपको बताई जाती है टेलीग्राम चैनल पे, इसलिए जुड़ जाओ। पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं। यदि आप नहीं जुड़े, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप कमेंट पे, आपने जरूर आ जाना है मेरे दोस्त। साथ ही में दोस्तों आपको बता दूं, ये यूट्यूब वीडियो आप देख रहे हो, जैसे ऐसे ही वीडियो के नीचे आपको लाइक बटन मिलेगा, जरूर लाइक करें, चैनल पे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। ये जो सब्सक्राइब आप करेंगे ना, इससे होगा ये बेल आइकन प्रेस करने से कि सारी नोटिफिकेशंस आपको आएगी, फ्री में वीडियो सबसे पहले आप देख पाओगे, कुछ आपसे मांगा नहीं जाएगा, ना कभी मांगा गया है cric11forecast पे। यहाँ दोस्तों मैं आगे बढ़ना चाहूंगा, जहां आप देख रहे हो sir Vivian Richard stadium Antigua में मैच है, न्यूट्रल पिच है, लेकिन आपको बता दूं आपको सुपर एट में बेहतर बल्लेबाजी कंडीशंस देखने को मिलेंगे। आपने अभी हाल ही में ही मैच देखा कल साउथ अफ्रीका वाला, जहां उन्होंने बढ़िया स्कोर कर दिया। सामने की टीम यूएसए ने भी एक अच्छी फाइट दी, तो स्कोरिंग हो सकती है। ग्राउंड अच्छा है मेरे भाई, आपको यहाँ रन देखने को मिलेंगे। पहले वाला वर्ल्ड कप का जो स्टेज था उसमें कुछ वीकर टीम्स खेल रही थी, जिस वजह से रन कम हो रहे थे। आप खुद ही देख लो, अगर आप नोटिस करोगे मेरे भाई, यही चीज मैंने आपको कल भी बोली थी है ना, कि अब रन बेहतर होंगे। ओमान स्कॉटलैंड ठीक रन बन गए। यहाँ ऑस्ट्रेलिया नामीबिया से काफी बेहतर थी, 72 पे रोका, पांच ओवर में चेज। ओमान को 47 में रोक के तीन ओवर में चेज इंग्लैंड ने मारा, क्योंकि वीक टीम थी ओमान इंग्लैंड के सामने। जहां बराबरी का मुकाबला था वहां स्कोरिंग लग रही थी। या साउथ अफ्रीका यूएसए का मैच हुआ, साउथ अफ्रीका 194, यूएसए 176, 10 में से 6 विकेट फास्ट, 4 स्पिन, तो रन लग रहे हैं। विकेटें 51 में 32 फास्ट, 16 स्पिन, रन आउट और रिटायर्ड आउट को छोड़ दो, आपको फास्ट को ज्यादा हेल्प देखने को मिली है। लेकिन एक चीज याद रख के चलना, रन अब बनने चाहिए इन्हीं ग्राउंड्स पे, क्योंकि जो टीम्स है उसमें ऑलमोस्ट इक्वल अब मैचअप है। ऑफकोर्स ऑस्ट्रेलिया अगर ज्यादा पहले बल्लेबाजी करे, रन ज्यादा उम्मीद करोगे। बांग्लादेश 140 150 ही करती है ज्यादातर, उनकी जो ऑस्ट्रेलिया के सामने स्कोरिंग है वो कम रह सकती है, तो ये भी चीज देख के चलना किसकी पहले बल्लेबाजी है। अब ये देख रहे हो आप सर विवियन रिचर्ड्स एंटीगुआ में एक मैच जो ऑस्ट्रेलिया ने खेला था उसके स्टैट्स, उसमें Travis Head 34 not out मारे थे, मिचेल मार्श 18 not out 20 run मारे थे वार्नर ने। बॉलिंग इनकी बहुत तगड़ी रही थी, सामने की टीम को तगड़ा ऑल आउट मार दिया था जल्दी इन्होंने। जैम्पा चार विकेट, स्टोइनिस दो विकेट, हेजलवुड दो विकेट, नेथन एलिस और कमिंस की एक एक विकेट थी उस मैच में। आपके सामने है किसने कितनी विकेटें इसी वेन्यू पे निकाली हैं, तो ये आपने वेन्यू स्टैट भी बहुत बेहतरीन तरीके से देख लिए। अब ये आप देख रहे हो हेड टू हेड, मैंने कहा था एक सरप्राइज मिलेगा। Ten head to head matches में दोस्तों आपको सिक्स फोर की मार्जिन से यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आगे दिख रही है। मैंने आपको क्यों बोला था सरप्राइज मिलेगा, क्योंकि भाई बांग्लादेश ने चार बार ऑस्ट्रेलिया को हराया टी ट्वेंटीज में। दरअसल एक सीरीज हुई थी मीरपुर ढाका में, ये मैच भी आप देख सकते हो, जहां ऑस्ट्रेलिया अपनी मेन टीम नहीं लेके गई थी और बांग्लादेश ने पूरा स्पिन सरफेस बनाया था। इतना स्पिन की भाई उसमें 20 में से 18 ओवर तो स्पिन ही डाल जाती थी, 18 चलो ज्यादा हो गए, 15 ओवर तो एक टीम के स्पिन ही डाल जाती थी। तो ये चीज समझ के चलना, स्पिन वहां पे किंग थी, यहाँ इसलिए बांग्लादेश जीती थी, बट ऑस्ट्रेलिया का पड़ना काफी भारी रहेगा बांग्लादेश के ऊपर।
इस सोच से ही अपनी टीम क्रिएट करिएगा, बाकी हम स्टैट्स तो देखेंगे ही। तो ये वाला मैच ऑस्ट्रेलिया आठ विकेटों से जीत गई थी, यही रीजन कह रहा हूँ, भले ही ये सरफेस अच्छा है, बांग्लादेश को दिक्कत दे सकती है ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग, पहले भी दिक्कत दी है। महमूदुल्लाह सोलह, तस्किन अहमद एक विकेट, शोरीफुल एक विकेट, वार्नर अठारह, जैम्पा पांच विकेट। याद है ना ये मैच, जैम्पा किसी ने सीवीसी भी किए थे इस मैच में, एक्सचेंज फोटो में बाय भी किए थे, वही मैच है ये। मिचेल स्टार्क दो विकेट, जॉश हेजलवुड दो विकेट। अब यहां देखो ये वाले मैच में महमूदुल्लाह उन्नीस रन एक विकेट, सौम्या सोलह, ग्यारह और चार विकेट शाकिब। यह देख सकते हो स्पिनर्स को कितनी विकेटें हैं। खुद यहाँ पे देख लो, बाईस रन मैथ्यू वेड, दो रन एक wicket Ashton Agar, Nathan Ellis दो विकेट, जैम्पा एक विकेट। ऑस्ट्रेलिया महज 62 कर पाई थी, बांग्लादेश ने 122 भी डिफेंड किया क्योंकि एकदम स्लो एंड लो सरफेसेस थे ढाका मिरपुर के। बहुत हमने इस सीरीज में विन किया था क्योंकि हम स्पिनर्स के साथ जा रहे थे, रेगुलर बेसिस पे विन करा रहे थे। हेड टू हेड में शाकिब के नंबर बहुत अच्छे हैं और शाकिब ही इस मैच में एस हैं बांग्लादेश के। मानता हूं अब लास्ट वर्ल्ड कप हो सकता है शाकिब का, लेकिन इस बार इस मैच में स्टेप अप करना होगा। नौ मैच दो सौ सत्तावन रन, एक हाफ सेंचुरी है, हेड टू हेड में टॉप रिकॉर्ड। मिचेल मार्श सात मैच वन सेवेंटी एट, एक हाफ सेंचुरी। महमूदुल्लाह नौ मैच एक सौ चौंसठ, एक हाफ सेंचुरी। बाकियों के बल्ले से नंबर्स उतने अच्छे नहीं दिख रहे, वार्नर की चौबीस की एवरेज है, बाकियों की कम है क्योंकि ज्यादातर मैचेस स्लो और लो सरफेसेस पे हुए हैं। ट्रेविस हेड खेले नहीं है खास हेड टू हेड में। अब ये आप बॉलिंग देख रहे हो, ठीक है, एडम जैम्पा छह में तेरह विकेट, शाकिब नौ में बारह, स्पिनर्स गेम में आए, हेजलवुड पांच में दस, ये भी काफी गेम में आए, ध्यान रखना। मुस्तफिजुर सात में नौ, शोरीफुल पांच में आठ, स्टार्क चार में छह, एलिस दो में पांच, मेहंदी हसन छह में चार, एस्टन आगर पांच में तीन, तस्किन दो में दो, ग्लेन मैक्सवेल तीन में एक, महमूदुल्लाह नौ में एक। ग्लेन मैक्सवेल की आज इंपॉर्टेंस थोड़ी ज्यादा रहेगी, रीजन इसका यह है कि बांग्लादेश में काफी लेफ्ट हैंडर्स हैं। देखना अभी लाइनअप जब दिखाऊंगा आपको आइडिया लग जाएगा। पहले हम ऑस्ट्रेलिया पे आते हैं, मेरे को नहीं लगता कोई चेंज होगा। I think जो बेस्ट लाइनअप है इलेवन वाली इनकी वो खेलनी चाहिए। आइए उस पर ही चलते हैं, एक बार आप फिर भी जिसका भी रिसेंट फॉर्म देखना है देख सकते हो। ये ऑस्ट्रेलिया की लाइनअप होनी चाहिए। इनकी टीम में टॉप टू लेफ्ट हैंडर्स हैं, उसके बाद लेफ्ट हैंडर मिलेंगे मैथ्यू वेड, तो तीन लेफ्ट हैंडर है टॉप सेवन में, जिसमें दोनों ओपनर लेफ्ट हैंडर है। Off break bowling option Mahmudullah Riyad है, तो मे बी एक आधा ओवर उनको मिल सकता है। Bowling Pat Cummins, Starc, Zampa, Hazlewood, best bowling lineup है इनकी। अगर टीम चाहे नेथन एलिस को खिलाना तो किसी को भी स्टार्क, कमिंस रेस्ट दे सकती है। और जो भी खेलेगा पेसर इंपॉर्टेंट रहेगा बांग्लादेश के सामने। बांग्लादेश पेस को विकेट देती है और ऑस्ट्रेलिया के pacer some of the best in the world है, तो इनके आप प्लेयर्स को जरूर रखें। ऑफ स्पिनर का ऑप्शन मैक्सवेल है, मार्कस स्टोइनिस इनके एक जो है पांचवें बॉलर का रोल कर सकते हैं। चार के मैच जीत के आ रही है, चार के चार ऑस्ट्रेलिया, कोई मैच हारी नहीं है, बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है और परफॉर्मेंस काफी तगड़ा क्यों ना है आपको देखने को मिलेगा। ओपनर डेविड वार्नर 56, 39, 21, ठीक है, कुछ स्लो लो स्कोरिंग मैचेस में भी इन्होंने अच्छी स्कोरिंग करी। ट्रेविस हेड बारह, चौंतीस, चौंतीस not out, अड़सठ, बढ़िया खेले हैं। मिचेल मार्श चौदह, पैंतीस, अठारह not out, आठ, अट्ठाईस और ग्यारह Maxwell, Stoinis sixty seven not out, thirty, fifty nine, best form में है भाई, अपनी करियर की one of the best form में है, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। टिम डेविड नौ, ग्यारह, चौबीस not out, सत्रह not out, चार यहाँ पे मैथ्यू वेड, जिस जिसको मौका मिला सबने रन लगाए हैं।
इसीलिए ऑस्ट्रेलिया शायद फेवरेट है to win the world cup, ठीक है, क्योंकि बहुत बढ़िया खेल रही है। मैं तो चाहूंगा इंडिया से हारे, लेकिन भाई अभी तक जिस हिसाब से ये खेली ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुत तगड़ा खेली है। बाकी यहाँ बॉलिंग अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा भाई कि बॉलिंग में ऑप्शंस काफ़ी हैं और लास्ट मैच में आपको वो यूज होते भी दिखे। एश्टन अगर नहीं खेलेंगे, एक मैच खेले हैं उसमें पूरे चार ओवर कर एक विकेट मिला था। मैक्सवेल दो से तीन ओवर इस मैच में कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, चार मैच में दो विकेट है। मेरे को नहीं लगता कि यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल को शायद चार ओवर मिले, बट हाँ दो से तीन ओवर मिलने चाहिए। एडम जैम्पा जरूर चार ओवर कर रहे हैं, चार मैच सोलह ओवर नौ विकेट पूरे डालेंगे। स्टोइनिस दो से तीन मैक्सवेल के साथ कर सकते हैं, चार मैच नौ ओवर छह विकेट बढ़िया खेले हैं। नेथन एलिस तीन मैच ग्यारह ओवर चार विकेट, शायद ये मैच ना खेलें। बाकी पैट कमिंस चार, जॉश हेजलवुड चार और मिचेल स्टार्क तीन से चार, ऐसी कहानी रहनी चाहिए। दो मैच में तीन विकेट कमिंस, तीन मैच में तीन विकेट हेजलवुड और स्टार्क को सिर्फ तीन मैच में दो विकेट। स्टार्क थोड़े से एक परेशानी के वो नहीं है, लेकिन आपने आईपीएल में भी देखा था Starc is a big match player, वो बड़े मैचेस में गेम में आते हैं, ठीक है। और ट्रेविस हेड को अपने ही टीममेट को आउट कर रहे थे फाइनल्स में, है ना, याद होगा प्लेऑफ्स में आपको। तो ये अब हम देख रहे हैं फुल स्टैट्स इन्फो ऑस्ट्रेलिया के, कोई दिक्कत नहीं है, जिसका देखना है देख लो, ये बॉलिंग सेक्शन है। अब आ गए बांग्लादेश पे, इनकी भी हर प्लेयर की रिसेंट फॉर्म में, कल को कोई प्लेयर अंदर आता है रिसेंट फॉर्म आपको यहीं से पता चलेगी जो बिफोर वर्ल्ड कप मैंने लिखी थी। इनकी टीम में लेफ्ट हैंडर्स देखना एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि ओपनिंग पे तंजीद हसन है, नंबर तीन पे शंतो है, नंबर पांच पे आपको शाकिब मिलेंगे। इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स है तो भाई ऑफ ब्रेक मैक्सवेल भी गेम में आएंगे। मार्कस स्टोइनिस के साथ मैक्सवेल भी पांचवें बॉलर का रोल कर सकते हैं इन लेफ्ट हैंडर्स की वजह से। अब ये बात हो जाएगी तंजीद या और कोई लेफ्ट हैंडर बहुत शंतो पहले ही पेसर पे आउट हो जाए, फिर कहानी बदल जाएगी, वो देख के चलना। रिशाद हुसैन, तस्किन, तंजीद हसन, साकिब और मुस्तफिजुर रहमान बढ़िया टीम है, इस वर्ल्ड कप में बढ़िया खेले हैं, चार में से तीन मैच जीते हैं, एक हारे हैं, लेकिन भाई इनकी बल्लेबाजी थोड़ी सी वीक रही है। हृदय ने काम किया लेकिन उतना ज्यादा बढ़िया स्कोरिंग नहीं कर पाए, बॉलिंग से जीते हैं। तो पैंतीस रन का एक स्कोर तंजीद हसन का आया, छत्तीस रन का एक स्कोर लिटन दास का आया। उसके अलावा तीन तीन खराब आए हैं। शंतो जो इनके कप्तान है उन्होंने किसी मैच में अच्छा नहीं खेला, चालीस सैंतीस दो मैच में अच्छा खेले, हृदय कॉन्ट्रीब्यूट किया। शाकिब ने एक मैच में हीरोपंती करी, चौंसठ not out. Mahmudullah बढ़िया रहे हैं, सोलह not out, बीस पच्चीस तेरह, क्योंकि टफ सिचुएशंस में ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव आए हैं जहां एंड में चेस करवाया है इन्होंने टीम को। बाकी जकर अली अनेक हो गए, रिशाद हो गए, ज्यादा किसी का स्कोर नहीं आया, थोड़ा बहुत हिट मारा है, जैसे रिशाद और तस्किन ने लास्ट मैच में तेरह और बारह बना दिए थे, तो ये जरूरत पड़ी तो ये दोनों फिर से स्कोरिंग आके कर सकते हैं। अब बॉलिंग पे आ गए हैं, छह बॉलर यूटिलाइज हैं, ना कोई बाहर से आना चाहिए। अब शोरीफुल की अभी भी कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है कि फिट हो गए हैं, तो वही लाइनअप खेलनी चाहिए। साकिब ने भाई हर मैच में ऑलमोस्ट तंग किया है, पिछले कुछ मैचेस में फॉर्म में रहे हैं, स्विंग बढ़िया मिल रही है, तीन से चार ओवर करेंगे, पावर प्ले में अपफ्रंट बॉलिंग कर रहे हैं, चार मैच नौ विकेट। मुस्तफिजुर रहमान चार मैच सात विकेट, इनके डेथ बॉलर हैं, एकदम डेथ में आते हैं, ध्यान रखना। सत्रहवां उन्नीसवां ओवर लास्ट मैच में चार मैच सात विकेट, ये भी आपको तीन से चार ओवर दे ही देंगे ना, चार ही मान के चलो। रिशाद भी आपको तीन से चार देंगे, चार मैच पंद्रह ओवर सात विकेट। तस्किन भी आपको चार देंगे, चार मैच सोलह ओवर सात विकेट। बाकी एक दो ओवर महमूदुल्लाह डाल सकते हैं और तीन से चार या फिर आप कह लो दो से तीन आजकल शाकिब के ओवर कट रहे हैं, बट इंपॉर्टेंट है। चार मैच ऑलमोस्ट ग्यारह ओवर दो विकेट।
लास्ट मैच में सिचुएशन ऐसी थी, बीसवां ओवर भी इनको मिल गया। एक्सपीरियंस्ड कैंपेनर है, Shakib is still very important, Australia favourite to win है, लेकिन शाकिब सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है बांग्लादेश के। तो बॉलिंग आपने देख ली, इन्हीं में ओवर्स बट रहे हैं। महमूदुल्लाह पहले से ज्यादा बॉलिंग कर रहे हैं और इस बार तो सामने दो लेफ्ट हैंडर ओपनर है, तो जल्दी भी बॉलिंग करने आ सकते हैं। फुल स्टैट्स इन्फो आप देख रहे हो बांग्लादेश के प्लेयर्स की, आपने देख लिया। अब मैं आपको लेके आया हूं मैचअप पे। मैचअप काफी जरूरी रहेंगे, देख के चलना। ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स डेविड वार्नर किसके आगे तंग है भाई? शाकिब के आगे चार बार आउट हुए हैं, जबकि मैचअप उनके फेवर में है, लेफ्ट आर्म फास्ट वाला, फिर भी शाकिब ने चार बार आउट किया, जो बड़ी बात है, ये शाकिब का स्किल दिखाता है। मुस्तफिजुर एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे, शोरीफुल ने एक बार किया है, मेहंदी हसन ने एक बार किया है। ठीक है, मेहंदी हसन को टीम शायद ना ही खिलाए, ऑफ ब्रेक ऑप्शन पहले ही महमूदुल्लाह मौजूद है। ट्रेविस हेड तस्किन अहमद पे वनडे में आउट है, चलो ठीक है, ज्यादा मैचअप है ही नहीं है, टी ट्वेंटी खेले नहीं है उनके सामने। ठीक है, मिचेल मार्श शोरीफुल पे दो बार, मुस्तफिजुर रहमान पे एक बार, मेहंदी हसन पे एक बार। शोरीफुल इस्लाम फुल्ली फिट अभी तक हुए हैं कि नहीं, इसकी न्यूज़ नहीं है, इससे पहले फिट नहीं थे, नहीं खेल रहे थे। ग्लेन मैक्सवेल शाकिब पे एक बार, तस्किन पे एक बार। तस्किन और शाकिब का नाम सबसे ज्यादा आ रहा है आपके सामने, आप क्लियरली काफी देख सकते हो। मार्कस स्टोइनिस एक बार मुस्तफिजुर पे, टिम डेविड मुस्तफिजुर पे, मैथ्यू वेड दो बार मुस्तफिजुर पे। तो क्लियरली डेथ में जो इनके फिनिशर्स है उनके आगे मुस्तफिजुर रहमान का रोल रह सकता है। शाकिब ने भी एक बार किया, मेहंदी ने भी एक बार, वेड को जो एक लेफ्टी प्लेयर है। ध्यान रखना, मुस्तफिजुर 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 फिनिशिंग में आते हैं डेथ बॉलिंग पे, इनके डेथ बॉलर्स जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया को तंग कर सकते हैं। मुस्तफिजुर को लेना एक इंपॉर्टेंट काम लग रहा है। अब अगर बांग्लादेश की बात करूं भाई, बांग्लादेश की टीम कम तो नहीं है भाई जिस हिसाब से खेली है, हालांकि ऑस्ट्रेलिया के सामने जरूर कह सकते हो थोड़ी सी कंपैरेटिवली वीक है, बट फिर भी बढ़िया खेली है। स्टार्क की एक गेंद लगी, लिटन दास को आउट कर दिया। एडम जैम्पा ने आठ गेंद दो रन दो बार आउट किया है लिटन दास को वनडे में, तो भाई इनको तो दिक्कत आ रही है। हृदय साहब स्टोइनिस पे आउट हुए हैं, आई थिंक ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में रहेंगे इस मैच में। तो तौहीद हृदय, इनकी परफॉर्मेंस अगर नहीं आती बांग्लादेश को दिक्कत आएगी। शाकिब हेजलवुड पे तीन बार, जैम्पा पे तीन बार, वनडे में स्टोइनिस पे, बट ये जो दो प्लेयर्स है ना, ये दो के आगे हेजलवुड और जैम्पा काफी परेशान है शाकिब, जबकि शाकिब लेफ्ट हैंडर है, लेकिन जैम्पा ने इनको भी तंग किया, गूगली भी डाली है। महमूद रियाज स्टार्क पे आउट है, हेजलवुड पे आउट है, जैम्पा के आगे एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे, एलिस पे एक बार। ये काफी क्रिकेट खेले हैं, सबके आगे एक आधी बार आउट है, बट आजकल इनका फॉर्म बहुत बढ़िया है, बड़े अच्छे तरीके से खेल रहे हैं, विकेट इजीली नहीं दे रहे। जो नंबर्स है ना वो आपको दर्शाएंगे कि भाई जैम्पा की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है। इनफैक्ट मैं तो कहूंगा ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स ज्यादा से ज्यादा कवर करो, वही हम अपनी टीम में करने चलेंगे। चलिए चलते हैं दोस्तों, विकेट कीपिंग सेक्शन में कोई बेस्ट ऑप्शन मिलेगा ही नहीं आपको, तो मैं तो कहूंगा भाई यहाँ पे एक प्लेयर लो, मेरी मजबूरी है या लिटन दास को रखना, क्योंकि ये ओपनर भी है, विकेट कीपर भी। मैथ्यू वेड विकेट कीपर है, बल्लेबाजी नीचे है, जकर अली अनिक एज फिनिशर खेल रहे हैं, बल्लेबाजी नीचे है। मैं सच बताऊं तो लिटन दास पे भी मुझे कोई हाई कॉन्फिडेंस नहीं है इस मैच में, बट एक विकेट कीपर लेना जरूरी है, इसीलिए उनको रख रहा हूँ। विकेट कीपिंग सेक्शन में मुझे कोई खास प्लेयर दिख नहीं रहा। मैथ्यू वेड अगर विकेट कीपिंग से अच्छे पॉइंट दे जाए, वो ज्यादा पॉइंट भी ले सकता है लिटन दास से, ये देख के चलना।
बल्लेबाजी में मैं आ गया हूँ, विकेट कीपिंग सेक्शन में मैक्सिमम एक प्लेयर लेना, ज्यादा ऑप्शन नहीं रखना है। ट्रेविस हेड और वार्नर ओपनिंग पे आएंगे। तंजीद हसन साकिब बहुत बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं अभी, और साकिब इतनी बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं टी एच साकिब की भाई अर्ली विकेटें आ रही हैं, तो ऐसा नहीं है जल्दी आउट नहीं हो सकता, बट ये दोनों जो प्लेयर है ना ताबड़तोड़ हैं, हर कोई इनको लाएगा, सेफ हो जाता है। अगर आपको रिस्क लेनी है ड्रॉप कर सकते हो, बट सेफ रहेगा अगर आप लेके चलो। दोनों ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं, पिच भी बेहतर हो गई है सुपर एट में, तो रन की उम्मीद है। Mitchell Marsh again one down पे है, बेस्ट ऑफ द फॉर्म में नहीं दिखे, रिस्क लेना है तो ड्रॉप कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट बेस्ट फॉर्म में नहीं है। अगर आप इनकी बल्लेबाजी इनिंग्स देखो, कोई खास इनिंग्स रिसेंट टाइम में आई भी नहीं है। सेफ हो रहा लेना इसलिए रख रहा हूँ, मिचेल मार्श को छोड़ा जा सकता है। हृदय, शंतो, T Hasan, Tim David, Jake Fraser किसी को नहीं रख रहा, सभी बल्लेबाज ठीक है, इसमें हृदय में कहूंगा बेस्ट है, बट अगेन मैं यहाँ पे थोड़ा बॉलर्स के लिए जाऊंगा और कोई बैटर मुझे नहीं रखना। इवन मैं अपनी टीम से बड़े रिस्क मिचेल मार्श पे भी रख सकता हूँ, ठीक है, हेड और मार्श में से किसी पे। भाई ऑलराउंडर में स्टोइनिस काफी जरूरी है, शाकिब जरूरी है और मैक्सवेल भी जरूरी है। इसके कारण है मेरे पास मैक्सवेल ऑफ ब्रेक, इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स हमने देखे थे बांग्लादेश में, काउंट किए थे, टॉप थ्री में भी आपको दो लेफ्ट हैंडर मिल गए थे, टॉप सेवन में शाकिब भी आते हैं तो तीन लेफ्टी हो गए, तो बॉलिंग आ सकती है, टू डाउन बैट भी है। शाकिब बांग्लादेश के मेन स्पिनर एंड बैट से भी काम आते हैं। मार्कस स्टोइनिस आजकल बॉलिंग जबरदस्त कर रहे हैं, साथ में बढ़िया थ्री डाउन फिनिशिंग भी करके दे रहे हैं, तो इनका भी काम बन रहा है। अब हमारे पास रिशाद हुसैन का एक ऑप्शन है जो कि लेग स्पिन करते हैं, विद द बैट भी जरूरी है, और मेरा मन कर रहा है भाई मैं ले भी लूँ, तो मैं मार्च को भी ड्रॉप कर रहा हूँ। मार्च बॉलिंग कर दी रहे, बल्लेबाजी से आ रहे हैं, हो सकता है मैं एडिशनल कोई और प्लेयर लेके जाऊँ। रिशाद हुसैन उसमें विकल्प है। महमूदुल्लाह ऑफ ब्रेक कर रहे हैं, विद द बैट भी खराब नहीं है, लिए जा सकते हैं। सामने दो टॉप पे लेफ्ट हैंडर्स है, फिर मैथ्यू वेड लेफ्टी है, तो इनकी भी बॉलिंग आ सकती है। ग्रीन सरकार, मेहंदी हसन, शॉर्ट, अफीफ हुसैन आधे तो इनमें से रिजर्व्स में है, बाकी नहीं खेलेंगे। ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग मेरे हिसाब से जरूरी है लेनी, तो कवर करेंगे जैम्पा, स्टार्क, यहाँ पैट कमिंस और जॉश हेजलवुड। तो भाई ये चार बॉलर लेते ही मेरी टीम ऑलमोस्ट बन चुकी है। मेरे को एक ही जगह बच रही है जिसमें मैं मुस्तफिजुर रहमान को ले सकता हूँ, तस्किन को ले सकता हूँ या रिशाद को ले सकता हूँ। मैं फिलहाल रिशाद के लिए गया हूँ, लेकिन अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग हुई तो मुस्तफिजुर ही डेथ बॉलर हैं, उनको ही लेके जाएंगे, ठीक है। टॉस पे डिपेंड करेगा ये। फिलहाल मैं रिशाद के लिए जा रहा हूँ जो थोड़ी बैट भी कर लेते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपको स्टार्क को छोड़ना है या किसी भी ऑस्ट्रेलिया के बॉलर को छोड़ना है और मुस्तफिजुर को लेना है, ले सकते हो, ये बोल्ड मूव हो सकता है। भूलना मत, मुस्तफिजुर बांग्लादेश के डेथ बॉलर हैं। यदि बांग्लादेश पहली बॉलिंग करेगी मेरी टीम में पक्का आ जाएंगे मुस्तफिजुर। फिलहाल मैं ऐसा गया हूँ, इसमें सीवीसी के जो ऑप्शंस है, मार्कस स्टोइनिस है, मैक्सवेल है, शाकिब है, ये अच्छे ऑलराउंडर्स है, आप किसी बॉलर्स के लिए भी जा सकते हो। मैं फिलहाल के लिए अपनी कैप्टनसी स्टोइनिस को दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी मैं मैक्सवेल को दे रहा हूँ। ये दोनों मिलके टू डाउन और थ्री डाउन बैट करेंगे। ये जो टीम है ना थोड़ी ऑस्ट्रेलिया की फेवर में है, टू से थ्री डाउन बैटिंग करेंगे, two down Maxwell, three down Stoinis, और पांचवें बॉलर का भी यही रोल करेंगे। हो सकता है ये दो ओवर डाले, स्टोइनिस दो ओवर डाले। आजकल तो ऐसा भी हो रहा है कई बार स्टार्क हेजलवुड का ओवर कट के स्टोइनिस को ओवर ज्यादा मिल रहा है, इस वजह से इन दोनों को बैक कर रहा हूँ। मेरी टीम हंड्रेड परसेंट चेंज हो सकती है, मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, टॉस के अकॉर्डिंग चेंज होगी, एक ना एक चेंज हो ही जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे पहले बॉलिंग आ जाए तो मुस्तफिजूर को मुझे लेना पड़ेगा, फिर इसको हमें टीम में डालना पड़ेगा अगर बांग्लादेश बॉल है, और मैं चाहता भी हूँ बांग्लादेश बॉल हो ताकि स्टोइनिस और मैक्सवेल की ऑलराउंड कैपेबिलिटी पूरी यूज हो सके।
तो ये मेरी टीम है, आपको मार्च डालने आपके ऊपर है, मैंने उन पर अभी रिस्क लिया फॉर्म देखते हुए, बट काफी सेफ रहेंगे अगर आप रख लोगे तो। मेरे captain Stoinis, vice captain Maxwell, कोई चेंज होगा आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करना। मैं कोशिश करता रहूंगा बेस्ट से बेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए बनाऊं, इसलिए चैनल पे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है भाई, पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं, जहां रेगुलर इन्फॉर्मेशन आ रही है टॉस के बाद, आप भी जरूर जुड़े। अगली वीडियो में मिलने आऊंगा, तब तक के लिए ध्यान रखें।